नमस्कार मित्रों, भारत व pakistan जिनके बीच मामला हमेशा विवादित ही रहा है, चाहे वो आतंकवाद से संबंधित कोई मुद्दा हो, चाहे वो कश्मीर से संबंधित कोई मुद्दा हो, हम जानेंगे कि ज्योतिष शास्त्र हमारा इस विषय में क्या कहता है। जब भारत और pakistan में विभाजन होता है और तब उन दोनों के बनने वाली जन्म कुंडलियाँ के आधार पर हम विश्लेषण करेंगे कि आगे आने वाला इनका भविष्य कैसा होगा और कैसा समसामयिक इस परिस्थिति स्थिति चल रही है। चलिए शुरू करते हैं। स्वागत है दोस्तों Life Preparation पर। हम जीवन में विभिन्न आयामों की यहाँ पर चर्चा करते हैं। इसी तरह की ज्ञानवर्धक और जीवन की तैयारी से में जिसमें आपको काम आए, जीवन में जो काम आए, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हम बात करते हैं भारत pakistan के मामले के बारे में। विभाजन के समय pakistan का जन्म हम लोग कुंडली देखते हैं और 14 अगस्त 1947 के दिन की ये कुंडली है और मेष लग्न का उदय होता है। मेष लग्न का स्वामी होता है मंगल। अब सबसे पहले जानते हैं मंगल क्या है। मंगल बेसिकली आपका शक्ति, ऊर्जा, उग्रता और नेतृत्व क्षमता को और सेना को, खेल को और किसी भी प्रकार के जो जिसमें शारीरिक श्रम लगता है उस कार्य को आपको प्रदर्शित करता है। और ये आपका pakistan की कुंडली में आप जैसे देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर, और ये चंद्रमा के साथ बैठा हुआ है तृतीय घर में। इसका स्पष्ट रूप से एक ही मतलब निकलता है कि चंद्रमा जो कि मनसो जातक है ज्योतिष में, चंद्रमा जिसे मन का स्वामी माना गया है और जो हमारे शरीर में भी सबसे अधिक महत्वपूर्ण जो इंद्रिय है वो मन ही है। मन में जिस तरीके से pakistan कुंडली में बैठा हुआ है मंगल, तो मन हमेशा उग्रता से भरा रहेगा और जो कि पराक्रम घर में मिथुन राशि में बैठा हुआ है, तो ये दर्शाता है कि किस तरह से अंतर्द्वंद है और जितने साहस है, साहस में कितना कॉन्फ्लिक्ट है। और इसमें और देखते हैं कि मंगल यहाँ पे डिग्री वाइज काफ़ी करीब है चंद्रमा के, तो ये दर्शाता है कि आपके मन पे जैसे मैंने बताया कि आपका मंगल जो है सेना को प्रदर्शित करता है, तो सेना से संबंधित जो विवाद हैं वो pakistan में बने ही रहेंगे। आगे हम बढ़ते हैं कि इस कर्क राशि में चतुर्थ भाव में बैठे हुए हैं चार ग्रह, आपके बुध, शनि, सूर्य और शुक्र बैठे हुए हैं। यह दर्शाता है, चौथा ग्रह दर्शाता है कि आपके ग्रह युद्ध को, घर को। तो इसमें चार ग्रह का मतलब है जो कि मैंने बताया सूर्य और शनि है, ये यहाँ पे काफ़ी माहौल गर्मा गर्मी पैदा करेंगे, सत्ता का संघर्ष पैदा करेंगे, जिससे भारत में विवाद होता रहेगा और भारत से विवाद होता रहेगा, बाकी देशों से भी विवाद होता रहेगा। और हम आगे देखते हैं कि ये सूर्य और शुक्र, ये युक्ति तो सही है, मतलब भारत को पैसे के अलावा सपोर्ट ना भी करने पर pakistan को कहीं ना कहीं से पैसे मिल ही जाएंगे, उसको अमेरिका दे देगा या कोई दे देगा, चाइना दे देगा, ये उसके भाग्य में है। पर आर्थिक रूप से बहुत ही स्थिति खराब है और बहुत ही इस समय इनकी शुक्र की दशा चल रही है, जिससे और स्थिति और धीरे-धीरे ख़राब होने की स्थिति आ रही है। आगे हम मूव ऑन करेंगे भारत की कुंडली की तरफ। भारत की कुंडली देखने से पहले हम जान लेते हैं कि जब भारत का विभाजन हुआ तो लॉर्ड माउंटबेटन और जवाहरलाल नेहरू और को सजेशंस आता है भारत के प्रसिद्ध एस्ट्रोलॉजर्स का कि ये समय भारत के लिए उपयुक्त नहीं है, आप कृपया ना करें। लेकिन चर्चिल जो कि पहले से ही विभाजन की जो रेखा था वो खींच चुका था और लॉर्ड माउंटबेटन सिर्फ एक मोहरा थे उस उसका उसको वर्णित करने के लिए। तो इसमें हम देखते हैं कि वो एक मोहरा बने और उनको जल्दी थी कि मुझे भारत से अब जाना है, ब्रिटिश सरकार को यहाँ से जाना है। तो ज्योतिषाचार्यों ने कहा था कि सत्रह तारीख के बाद भारत आज़ाद होगा तो भारत की कुंडली अच्छी होगी, भारत विकास करेगा। और pakistan के विषय में भी यही नियम लागू होता है। पर pakistan तो यहाँ के जो जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, सब लोग से चर्चा होती है और बात होती है कि ऐसा संभव होना नामुमकिन है, इसलिए हम लोग चौदह सही नहीं है तो हम लोग पंद्रह को कर लेते क्योंकि सत्रह के करीब डेट है, तो हमारा देश पंद्रह अगस्त को आज़ाद होता है। और उसके आधार पे चूँकि pakistan के चौदह को होता है तो वहाँ ज़्यादा विवाद है और उसके बाद पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह कुंडली थोड़ी सी ठीक है, लेकिन यहाँ भी तृतीय घर में ऐसे विवाद चार ग्रह बैठ के पांच ग्रह बैठ के बना हुआ है। अब यहाँ पे वृष लग्न की कुंडली है, लग्न में राहु बैठे हुए हैं। ये इसके दर्शाता है कि तकनीकी विकास एक समय पे उन्नति पहुंच गया। जैसे हम देख रहे हैं कि इस समय चंद्रमा और गुरु की दशा चल रही है जो कि भारत को धीरे धीरे प्रगति की ओर ले जाएगी और भारत अपने सारी आंतरिक मामलों को सुलझा लेगा। और बाकी हम देखते हैं कि प्रारंभिक अवस्था में शनि की दशा चली जो कि भारत में युद्धों में काफ़ी बिजी रहा। और तृतीय घर में मैंने देखा कर्क राशि में चंद्रमा, बुध, शुक्र, शनि और सूर्य बैठे हुए हैं। ये भी ग्रह युद्ध को दर्शाते हैं, पर गुरु कहीं ना कहीं इस कुंडली में सपोर्ट कर रहे हैं और चंद्रमा की स्थिति अच्छे होने के कारण ये भारत धीरे धीरे तरक्की की राह पे आगे बढ़ेगा। हम देखते इसी कड़ी में हम आगे दृष्टि डालें pakistan की कुंडली की तरफ। pakistan की कुंडली में शुक्र की दशा चल रही है, जिस और जिस तरह से साढ़े साती शुरू हो गई है और मंगल जैसे मैंने कहा चंद्रमा के साथ बैठा हुआ है, ये मनोस्थिति में और उग्रता लाने के तैयार है। और शुक्र की अवस्था ऐसी है यहाँ पे कि जिस तरह से ये शनि के साथ बैठे हुए हैं, इससे पता चल रहा है कि, और साथ में इनके जो बुध बैठा हुआ है तो पता चल रहा है कि यहाँ कई तरह की शक्तियाँ होंगी, वो पनपेंगी स्थानीय स्तर पर जो सब विरोध करेंगी। ये बहुत सारे तरीके से ये मंगल भी जैसे सैन्य तरीके से भी इनका विरोध होगा और इमरान खान को सावधान रहना चाहिए, इनका सत्ता परिवर्तन भी हो सकता है। और खुद इमरान खान की कुंडली में भी साढ़े साती शुरू हुई है और ये भी उनके लिए बड़ा खतरनाक हो, ये या तो उनको जान को या तो सत्ता भारी परिवर्तन को हानि के योग बन रहे हैं। और बाकी गुरु की स्थिति थोड़ी सही है, पर वो ये स्थिति गुजर जाने पर 25 तक विभाजन भारत कई उस पार्ट उसके अपने में मिला सकता है या pakistan दो या तीन भागों में भी बढ़ सकता है, ये भी होने की गुंजाइश है। और ये था आपका pakistan और भारत किस तरह से आगे विकास करेंगे, उनका भविष्य कैसा रहेगा, हमारा ज्योतिष शास्त्र मूलभूत बातें जो मैंने हम लोगों ने जानी। और इस तरह की ज्योतिष व ज्ञान व जीवन I S P C S की तैयारी से रिलेटेड संबंधित सामग्री को देखने के लिए सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much.